यह श्रृंखला सर्व आत्माओं के पिता परमात्मा शिव के द्वारा उच्चारित महावाक्यों के संकलन पर आधारित है।
Omshanti. अमूल्य रत्न में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज संसार में हर व्यक्ति अपनी अपनी जिम्मेवारियों में बहुत ही उलझा हुआ है, चाहे बच्चा है, चाहे युवा है, चाहे वृद्ध है। हर एक व्यक्ति को किसी न किसी बात की टेंशन ज़रूर है। वो टेंशन है उनके ऊपर जो घर की, पढ़ाई की और जीवन के अंदर परिवारजनों के संबंधों की जिम्मेवारियां, और यही कारण है कि संसार के अंदर मानसिक रोग भी बढ़ते जा रहे हैं। परमात्मा हमें सिखाते हैं कि ईश्वरीय जिम्मेवारी हमें सदा ही हल्केपन का अनुभव कराती है और हमें सदा फ्री कर देती है। आज इन्हीं सभी बातों को हम गहराई से समझेंगे और ये जानेंगे कि कैसे हम जिम्मेवारियों को निभाते हुए हल्केपन की अनुभूति करें। और इनके स्पष्टीकरण के लिए हमारे मध्य हैं प्रजापिता Brahmakumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के वरिष्ठ शिक्षक आदरणीय राजू भाई साहब। भाई साहब, आपका आज के एपिसोड में बहुत बहुत स्वागत है। भाई साहब, आज हम बात करेंगे 26 जनवरी 1971 के महावाक्यों के बारे में और इनका टॉपिक है जिम्मेवारी उठाने से फ़ायदे। भाई साहब, स्टार्टिंग में परमात्मा कहते हैं कि तुम बच्चे हो, विश्व को परिवर्तन करने वाले, विश्व के आधार मूर्त, उद्धार करने वाले भी हो और साथ-साथ विश्व के आगे उदाहरण बनने वाले भी हो। तो जो आधार मूर्त होते हैं उनके ऊपर ही सारी जिम्मेवारी रहती है। सब तीन शब्द हैं, आधार मूर्त, उद्धार मूर्त और उदाहरण मूर्त। इन तीनों को स्पष्ट करें।
तो जो विश्व सेवा की या विश्व परिवर्तन की जवाबदारी है, उस जवाबदारी के आधार स्तंभ फाउंडेशन जिन बच्चों को परमात्मा ने निमित्त बनाया वो आधार मूर्त हैं।
जी, जी,
और जो आधार मूर्त होते हैं उनके ऊपर बहुत जवाबदारियां होती हैं, उद्धार करने की, सबका कल्याण करने की।
हाँ जी, जी,
और कल्याण करने वाली आत्माएं लोगों के लिए उदाहरण बन जाती हैं। उनको देख के लोग फॉलो करते हैं, कहते हैं इन्होंने भी ऐसे किया, इन्होंने भी ऐसे किया, तो उनका उदाहरण दिया जाता है।
हाँ जी,
उनका एग्जाम्पल बता करके ही लोग कि भाई बड़े थे, पुराने थे, इन्होंने ऐसे किया, इन्होंने ऐसे किया। तो जो आधार मूर्त है, तो आधार मूर्त को सदा स्मृति में रखना है कि मुझे सबका उद्धार करना है, सबका कल्याण करना है।
जी,
और कल्याण करते करते जब हम ऐसे कर्म करेंगे तो दूसरों के लिए हम उदाहरण रूप बन जाएंगे।
बिल्कुल। और परमात्मा कहते हैं कि ऐसे समझो कि जैसे जिस रूप से जहाँ हम कदम उठाएंगे वैसे सर्व आत्माएं हमारे पीछे फॉलो करेंगी, ये जिम्मेवारी है। सर्व के उद्धार मूर्त बनने कारण सर्व आत्माओं की जो आशीर्वाद मिलती है, तो फिर हल्कापन भी आ जाता है और मदद भी मिलती है, जिस कारण जिम्मेवारी हल्की हो जाती है। बड़ा कार्य होते हुए भी ऐसे अनुभव करेंगे कि जैसे कोई करा रहा है। ये जिम्मेवारी और ही थकावट को मिटाने वाली है।
क्योंकि ये जिम्मेवारी अगर रखते हैं तो एक तो अपने हर चलन पर, अपने हर कर्म पर बहुत ध्यान रहता है कि मुझे कई लोग फॉलो कर रहे हैं, मेरे पीछे बहुत बड़े हैं।
जी।
कई बार हम लोगों को कहते हैं, आप लोग इतने समय से ज्ञान योग का अभ्यास कर रहे हैं और इतने नियमों का पालन कर रहे हैं, आप अगर हमारे पास कुछ खाएंगे तो क्या इतनी जल्दी आपके मन पर उसका असर हो जाएगा?
हम्म।
असर नहीं होगा, मैं भी जानता हूँ, लेकिन अगर मैं कर्म करूँगा ऐसा तो हमें देख करके फॉलो करने वाले बहुत हैं।
हम्म।
तो आधारमूर्त आत्माओं को हर बात पर ध्यान रखना पड़ता है। मान लो आज कोई ऐसे दृश्य हैं, जैसे कोई सिनेमा है, देखने के लिए कोई ऑफर करता है, कोई हम जाते हैं, परमात्मा की मना इसलिए है, वैसे नहीं है, ऐसा नहीं है कि उसका प्रभाव मेरे ऊपर पड़ जाएगा, लेकिन अगर मैं देखूंगा तो मुझे देख करके दूसरे लोग जो हमारे को फॉलो कर रहे हैं वो कहेंगे बड़े भाई साहब, बड़ी दीदी, बड़े भाई ऐसा करते हैं, उनके ऊपर तो उसका प्रभाव पड़ेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसलिए जवाबदारी हमारी है कि हम ऐसा कोई कर्म न करें जो दूसरे ईश्वरीय नियम और मर्यादाओं को उल्लंघन कर लें।
हम्म।
आधार हैं हम, तो इसलिए परमात्मा कहता है ये जवाबदारी है, अगर अटेंशन रखोगे तो जितनी आत्माएं आपको देख करके अच्छाई को ग्रहण करेंगी, सीखेंगी, उनकी दुआएं मिलेंगी और वो दुआएं आपको लाइट बना देंगी। है जवाबदारी बड़ी, लेकिन आपको हल्का बना देंगी, क्योंकि आपको देख करके उन्होंने अपने जीवन में ईश्वरीय नियम और मर्यादाओं को धारण कर लिया।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
तो वो दुआएं देंगे कि बड़ी बहन जी, बड़े भाई जी ने ऐसा किया, ऐसा किया। तो जो आधार मूर्त है, जवाबदारी बहुत बड़ी है, एक एक संकल्प पर, एक एक बोल पर, एक एक कर्म पर ध्यान रखना पड़ता है। लेकिन अगर वो ध्यान रखते हैं तो दूसरे देखने वाले अगर सभ्य बन जाते हैं, अच्छे आचरण में आ जाते हैं, ले लेते हैं, तो उनकी दुआएं मिल जाती हैं।
परमात्मा कहते हैं कि जैसे साकार रूप में प्रत्यक्ष अनुभव किया, कर्मातीत अवस्था भी स्पष्ट थी और भविष्य स्वरूप की स्मृति भी स्पष्ट थी। भविष्य संस्कार इस स्वरूप में प्रत्यक्ष दिखाई देते थे। तो आप सभी ऐसे अनुभव करेंगे जैसे कि बस ये शरीर छोड़ा और वो तैयार है। बुद्धि बल द्वारा इतना स्पष्ट अनुभव होगा।
ब्रह्मा बाबा का एक नेचुरल सम्मान था।
जी।
बाबा जब अपने क्लासरूम में आते थे तो वहाँ सामने एक बहुत सुंदर पिक्चर था, है अभी भी रखा है पांडव भवन में, श्री लक्ष्मी श्री नारायण का, श्री राधे कृष्ण का फोटो सामने था और ट्रांसलाइट थी वो।
हाँ जी। हम्म।
तो बाबा महावाक्य उच्चारण करते करते उसकी तरफ जब देखते थे, ध्यान जाता था, तो बहुत खुशी से कहते थे, मैं तो आज ये हूँ, कल ये बनूंगा, ऐसा बनने वाला हूँ।
हम्म।
बहुत नशे से बोलते थे। तो भविष्य स्वरूप भी स्पष्ट था और कर्मातीत स्थिति का गहरा पुरुषार्थ भी था। बहुत गुप्त रीति से कर्म करते हुए कर्तापन के भान से न्यारा रहना, कर्म नहीं छोड़ा, कर्म लास्ट तक भी सब किया, लेकिन उसके भान में उसका एक नशा उल्टा रहे कि मैंने किया, मैं करता हूँ, उससे न्यारे थे। तो दोनों नशे, एक कर्मातीत स्थिति का स्वरूप बनना है, बन के दिखाना है, और दूसरा भविष्य में ये बनेंगे।
हम्म। जी।
तो ये साकार में ब्रह्मा बाबा के प्रैक्टिकल जीवन से दिखाई दिए। तो बच्चों को भी बाबा यही सिखा रहे हैं कि बच्चे ये दोनों स्मृतियाँ रहनी चाहिए कि अभी हम संपूर्ण बन करके, कर्मातीत बन करके फिर ये बनेंगे।
जी।
जैसे चोला तैयार है, जब हम इस जीवन में दिव्य गुणों की धारणा कर रहे हैं तो ये शरीर छोड़ेंगे तो अगला शरीर कहाँ से मिलेगा?
जी।
वो दिव्य गुणों से संपन्न मिलेगा।
हम्म। बिल्कुल।
तो अपना भविष्य स्वरूप हमारा स्पष्ट सामने हो ताकि इस शरीर का भान न रहे।
बिल्कुल। तो सब इसीलिए परमात्मा कहते हैं कि अभी दिन प्रतिदिन अपनी सर्विस से, अपने सहयोगीपन से और अपने संस्कारों को मिटाने की शक्ति से अपने अंतिम स्वरूप और भविष्य को जान जाएंगे। पहले कहते थे कि ऐसा समय आएगा जो नज़दीक वाले और दूर वाले स्पष्ट दिखाई देंगे, लेकिन अब वो समय चल रहा है। जो दैवी परिवार की आत्माएं हैं वो समझ सकती हैं कि कौन-कौन समीप रत्न है। जिनको जितना समीप आना है वह सरकमस्टांस अनुसार भी इतना समीप आएंगे, और जिनको कुछ दूर जाना होगा तो सरकमस्टांस भी बीच में निमित्त बन जाएंगे, जो चाहते हुए भी आ नहीं सकेंगे। ये सभी भविष्य का साक्षात्कार अब प्रैक्टिकल सर्विस चल रही है। अपने भविष्य को जानना अब मुश्किल नहीं है।
क्योंकि जब ये सेवाएं हम करते हैं तो कई आत्माएं जो समीप आती हैं वो इतनी लगन से जैसे अपना परिवार समझ करके सब प्रकार के सहयोगी बन जाती है।
हाँ जी। जी।
तन भी लगाएंगी, मन भी लगाएंगी, धन भी लगाएंगी, कोई भी सेवा होगी तो उनके हर कर्म से पता चलता है ये ईश्वरीय परिवार के, दैवी परिवार के समीप है।
हाँ जी। हम्म।
और कई सरकमस्टांस भी बनते हैं जो उनको सेवा का चांस भी मिल जाता है, अपने आप नज़दीक आ जाते हैं।
हम्म। जी।
और कईयों के आगे चांस होते हुए भी दूर हो जाते हैं।
करना चाहें तो सब कुछ कर सकते हैं।
हम्म। हाँ जी।
सेवा के कई रूप हैं। मान लो कहीं सेवा केंद्रों की सेंटर्स की ज़रूरत है, किसी के पास ज़मीन पड़ी हुई है, पैसा भी है, बहुत कुछ है, दान के संस्कार भी हैं, लेकिन कई ऐसी रुकावटें आ जाती हैं तो वो सफल नहीं कर पाते हैं।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
समीप आने के बजाय वो दूर ही रहते हैं।
जी।
तो परमात्मा कहता है कि इस समय वो पता चल रहा है कि हमारे घराने के, दैवी घराने के, ईश्वरीय घराने के नज़दीक आत्माएं आते ही कई सेवा में लग, लग जाते, सब कुछ सफल कर लेते हैं, वो समीप आ जाते और कई होते हुए भी सफल नहीं कर पाते, वो दूर चले जाते हैं।
बिल्कुल। हम्म। हाँ जी। हम्म। तो इसको समझना है कि ये ड्रामा है और इसमें हर एक का रोल है।
हर एक का रोल है और जिनको आना है वो तो आना ही है, सफल करना ही है, कर रहे हैं।
जी। हाँ जी।
कई अपने अपने मकान ऐसे बनाते हैं, सेवा केंद्र बना के देते हैं, सेवा में लग जाते हैं, सब कुछ सफल करते हैं।
जी।
तो पता चलता है ना कि इनका कोई बहुत ऊंचा पद है, तब तो ये सब ऐसा कर रहे हैं।
हम्म, बिल्कुल। परमात्मा कहते हैं कि हर एक को व्यक्तिगत अपने लिए भी कोई विशेष प्रोग्राम रखना चाहिए। जैसे सर्विस आदि के और प्रोग्राम बनाते हो, वैसे सवेरे से लेकर रात तक बीच-बीच में कितना और कैसे अपनी याद की यात्रा पर अटेंशन रखने के लिए प्रोग्राम रख सकते हो, ये डायरी बनानी चाहिए। अमृत वेले ही याद का प्लान बनाना चाहिए।
अभी तो बहुत अच्छा सिस्टम बन गया है।
हाँ जी।
हमारे पास ऐसे एक घंटे में एक मिनट के रिकॉर्ड बने हुए हैं और ऐसी मशीनें भी निकल गई, साइंस के अच्छे साधन मिल गए हैं।
जी।
ऑटोमेटिक मशीन रखी है तो समय पर वो गीत बज जाता है, ट्यून बज जाती है।
हम्म।
अगर हमने सुबह संकल्प कर लिया कि मुझे हर घंटे एक मिनट तो इस देह से डिटैच होना ही है, अभ्यास करना है, पुरुषार्थ करना है, तो साइंस के साधनों का भी हम प्रयोग ले सकते हैं।
जी।
स्थूल डायरी हम नहीं रख सकते, कहीं नहीं रखते हैं, आदत नहीं होती लिखने की।
हाँ जी। हाँ जी। आजकल तो मोबाइल पर भी आप अलार्म लगा सकते हैं।
मोबाइल भी है, गीत है, अलार्म है और साथ साथ ऐसी एक मशीनरी भी बन, बन गई है जो हर घंटे एक मिनट ट्यून बज जाता है अपने आप, ऑटोमेटिक, आपको कुछ देखने की ज़रूरत नहीं है।
जी। जी।
तो उस समय हम कम से कम इस देह से डिटैच हो जाएं, अपने संकल्पों की ट्रैफिक को रोक लें।
हम्म।
तो ये अमृत वेले संकल्प अगर पक्का कर लेते हैं तो बीच-बीच में जो गीत बजते हैं, ट्यून बजती है, तो हम योग के कई अभ्यास कर सकते हैं, देह अभिमान से डिटैच हो सकते हैं।
हम्म। हम्म।
तो पुरुषार्थ के भी तो बहुत सरल विधियां हैं।
हम्म।
उस समय जब परमात्मा ने महावाक्य उच्चारण किए 71 में, उस समय साधन भी नहीं थे।
हाँ जी। हाँ जी।
अभी तो साइंस इतना आगे आ गई है कि अगर इन साधनों का हम प्रयोग करें तो स्थूल डायरी की भी ज़रूरत नहीं है, बीच-बीच में अशरीरी स्थिति को बनाने में मदद करते हैं।
तो सब आगे बढ़ते हैं तो परमात्मा कहते हैं कि तुम्हारी अंतिम स्टेज है साक्षात्कार मूर्त। जैसा जैसा साक्षात मूर्त बनेंगे वैसे ही साक्षात्कार मूर्त बनेंगे।
जब सभी साक्षात मूर्त बन जाएंगे तो संस्कार भी सभी के साक्षात मूर्त समान बन जाएंगे। जितना जितना अपने को चार्ज करेंगे उतना इंचार्ज बनने का कर्तव्य सफलतापूर्वक कर सकेंगे।
साक्षात और साक्षात्कार मूर्त, जब हम साक्षात माना जो हम हैं प्रैक्टिकल वो बन जाएंगे, वो हमारी धारणाएं नेचुरल हो जाएंगी, तो हमारे चेहरे से, हमारे कर्म से लोगों को साक्षात्कार होंगे।
जी। जी।
आंतरिक स्थिति का बाह्य रूप में चलन और चेहरे से साक्षात्कार होगा।
जी।
तो ये साक्षात्कार कराना है सबको समान बन करके, साक्षात बन करके, प्रैक्टिकल प्रूफ बन करके, तो साक्षात्कार मूर्त बन जाएंगे।
जी।
तो परमात्मा हम सबको एक तो साक्षात्कार मूर्त बनाना चाहते हैं, तो साक्षात वैसा बनना पड़ेगा।
बिल्कुल। बिल्कुल, जैसा परमात्मा कहते हैं कि अपने को निमित्त समझकर कदम उठाना है, क्योंकि सारे विश्व की आत्माओं की नज़र आपके ऊपर है। जैसे आप लोगों से ईश्वरीय स्नेह, श्रेष्ठ ज्ञान और श्रेष्ठ चरित्रों का साक्षात्कार होता है, वैसे व्यक्तिगत स्थिति का भी उतना ही स्पष्ट साक्षात्कार हो। ऐसा प्लान बनाना चाहिए जो कोई महसूस करे कि ये तो चलता फिरता फरिश्ता है।
जो निमित्त आत्माएं हैं जिनको जवाबदारी मिली हुई है, उनके लिए परमात्मा ये महावाक्य उच्चारण कर रहे हैं कि अगर आप इंचार्ज हो तो पहले अपनी बैटरी को चार्ज करो, माना अपने आप को चार्ज करो।
जी।
आप निमित्त हो कई आत्माओं के उद्धार के लिए, कल्याण के लिए। तो जितना हम फरिश्ते स्वरूप में रहेंगे, जितना हम आत्मिक स्थिति का अभ्यास करेंगे, जितना बीच बीच में अपनी ट्रैफिक कंट्रोल करेंगे, उतना सेवा में सफलता मिलेगी।
जी।
वो कार्य सहज सिद्ध होने लगेंगे।
जी।
तो परमात्मा अपने निमित्त बने हुए बच्चों की जवाबदारी सुना रहे हैं, ये आपकी जवाबदारी है और आप ऐसा करेंगे तो आपको देख के सब फॉलो करेंगे।
जी। बिल्कुल भाई साहब, और इसीलिए परमात्मा कहते हैं कि जैसे साकार रूप में फरिश्तेपन का अनुभव किया ना, इतनी बड़ी जिम्मेवारी होते हुए भी आकारी और निराकारी स्थिति का अनुभव कराते रहे। आप लोगों का भी अंतिम स्टेज का स्वरूप स्पष्ट दिखाई देना चाहिए। और कोई कितना भी अशांत व बेचैन घबराया हुआ आवे, लेकिन आपकी एक दृष्टि, स्मृति और वृत्ति की शक्ति उनको बिल्कुल शांत कर दे।
आजकल ये बहुत अच्छे अनुभव होते हैं।
जी।
जितना हमारी आंतरिक स्थिति बिल्कुल शांत होती है तो सामने वाली आत्मा जो आती है वो भले कैसी भी हो, डिस्टर्ब होती है, कई बार बहुत सारी दुनिया की प्रॉब्लम लेके आती है, मैंने देखा है कि अगर हम उसको एक सेकंड दृष्टि भी देते हैं तो उसके सारे संकल्प शांत हो जाते हैं।
हम्म।
कई लोग कुछ बोलना चाहते हैं, कुछ पूछना चाहते हैं, तो वो कहते हैं कि मैं आपके सामने आया और मैं सब भूल गया।
हम्म।
ये क्या है? ये हमारी आंतरिक स्थिति का प्रभाव है कि उसके सारे प्रश्न समाप्त हो जाएं। बहुत सारी हलचल लेके आते हैं कई लोग, ये पूछेंगे, ये पूछेंगे, ये पूछेंगे, लेकिन जब सामने आते हैं और दृष्टि ऐसे लेते हैं और उस दृष्टि से उनको जैसे समाधान मिल जाता है तो सब बातें भूल जाती हैं।
हम्म।
तो परमात्मा भी निमित्त आत्माओं को अपनी स्थिति इतनी मजबूत बनाने की प्रेरणा दे रहे हैं। ऐसी बना लो जैसे साकार ब्रह्मा बाबा सब कर्म करते थे, लेकिन सब कर्म करते हुए अभी अभी आकारी, अभी अभी निराकारी।
हम्म।
उनके चेहरे से भी लोगों को अनुभव होता था बाबा सुन सब रहे हैं, कर रहे हैं, लेकिन यहाँ नहीं है।
हम्म।
जैसे उपराम है, न्यारे हैं। तो वो अभ्यास जैसे ब्रह्मा बाबा ने किया, ऐसे बच्चे भी ऐसे अभ्यास करें जो आने वाली आत्माओं के प्रश्नों का हल मिल जाए, उनका समाधान हो और बहुत शांति प्रेम का अनुभव करें।
जी, सब परमात्मा कहते हैं कि आप लोगों की दृष्टि किरणों जैसा कार्य करें। अभी तक के रिजल्ट में मास्टर सूर्य के समान नॉलेज की लाइट देने के कर्तव्य में सफल हुए हो, लेकिन किरणों की माइट से हर एक आत्मा के संस्कार रूपी कीटाणुओं को नाश करने का कर्तव्य करना है।
आजकल साइंस के ऐसे साधन निकले हैं जो किरणों से कई प्रकार की बीमारियों का इलाज कर देते हैं, लेजर किरणों से।
जी। हाँ जी।
जैसे कोई पथरी होती है तो उसको भी ऑपरेशन कर देते हैं। तो परमात्मा कहता है ज्ञान देना एक लाइट देना है, लेकिन जितना आप आत्मिक स्थिति का अभ्यास करोगे, जब आत्मा इस प्रकृति में चमकती है, उसका अनुभव होगा, तो ये जो किरणें निकलेंगी दृष्टि से, शांति की, प्रेम की, पवित्रता की, वो किरणें सामने वाले के विकारी कीटाणु, कीटाणु कौन से हैं?
जी।
कोई जीव जंतु नहीं है, लेकिन विकारी संस्कार हैं, पुराने संस्कार हैं जो दूसरी आत्माओं को और खुद को परेशान कर रहे हैं।
जी।
तो जब आप उनको आत्मिक दृष्टि देंगे तो वो ज्ञान सूर्य की रीति से वो किरणें उसके ऊपर जाएंगी और वो सकाश, वो किरणें उस आत्मा के संस्कारों को समाप्त करेंगी, वो कीटाणुओं को नाश कर देंगी।
हम्म। जी।
अब ये माइट देने की, ये माइट देने की सेवा है। लाइट तो हम दे रहे हैं, ज्ञान तो दे रहे हैं, लेकिन इसके लिए हमें बहुत अच्छा अभ्यास करना होगा। जितना जो आत्मिक स्थिति का अभ्यास करता है, परमात्मा के साथ कंबाइंड रहने का अनुभव करता है कि वो मेरे साथ है, तो ये दृष्टि जिसके ऊपर पड़ जाए, कई बार तो ऐसे अनुभव होता है आजकल कईयों में ऐसी भटकती हुई आत्माएं हैं, ऐसे योग युक्त होकर के अगर हम उनको दृष्टि देते हैं तो ऐसे मुक्त हो गई, वो शांत हो गई। तो ये सेवा कीटाणु नाश करना माना उनकी अवगुण, उनकी कमी, उनकी कमजोरी, ऐसे परेशान करने वाली आत्माएं वो समाप्त हो जाएं, उसके लिए हम आत्माओं को अपनी स्थिति बहुत शक्तिशाली बनानी है, बहुत योग युक्त होकर के रहना है। तो हमारे वाइब्रेशन एक किरणों का काम करेंगे और वो किरणें उस आत्मा को परिवर्तन करेंगी।
हम्म। बिल्कुल, एक है ज्ञान के द्वारा सेवा करना और फिर एक है अपनी ही शक्ति से दूसरी आत्मा को शक्तिशाली बनाना और उनकी कमजोरियों को ख़त्म करना। फिर सब आगे बढ़ते हैं तो परमात्मा कहते हैं कि उनके पास चार प्रकार की लिस्ट है। एक है सर्विसेबल, दूसरे हैं सेंसिबल, तीसरे हैं सक्सेसफुल और चौथे हैं वैल्यूएबल। फिर सब एक एक करके परमात्मा ने इनके बारे में थोड़ा-थोड़ा बताया है कि सक्सेसफुल भी सब नहीं होते, वैल्यूएबल भी सब नहीं होते। कोई अपने गुणों से, चरित्रों से वैल्यूएबल बन जाते हैं, लेकिन सर्विस के प्लानिंग में सक्सेस नहीं होते। कोई कोई का चारों में भी नाम है, कोई का दो में, कोई का तीन में और कोई का एक में है। पर सब इन चारों को थोड़ा थोड़ा स्पष्ट करेंगे।
सर्विस की प्लानिंग तो बहुत बच्चे करते हैं, सेवा करें, ये करेंगे, ये करेंगे, ये करेंगे, लेकिन सक्सेस बहुत कम हो पाते हैं।
हम्म।
अगर उसके पीछे श्रीमत की पूरी पालना है, कोई भी प्लान किया जाए, किसी की देखा देखी न की जाए, किसी से भेंट नहीं किया जाए कि उसने ऐसी सेवा की तो मैं करूं, उसने ऐसी सेवा की मैं करूं, लेकिन श्रीमत की बाउंड्री के अंदर रह करके जो सर्विस के प्लान बनते हैं उनमें सफलता मिलती है।
जी। जी।
जो जितना सक्सेसफुल बनता है, सर्विसेबल के साथ सक्सेसफुल बनता है, उतना वो वैल्यूबल बन जाता है। सेंसिबल तो है, सेंसिबल है तभी वो प्लान बना सकता है।
जी।
जिसके पास समझ है, ज्ञान है, वही सेवा के प्लानिंग करता है।
हम्म।
तो चारों लिस्टें हैं, सक्सेसफुल है, सेंसिबल है, सर्विसेबल है, लेकिन वैल्यूबल बने, माना वो चरित्रवान हो, गुणवान हो, उसकी अपनी निजी धारणाएं हों।
हम्म।
तो जिनकी निजी धारणाएं हैं वो जो बात कहते हैं दूसरों पर उसका प्रभाव पड़ता है।
हम्म।
तो परमात्मा हम सबके चारों रूप देख रहे हैं, कौन बच्चे किस लिस्ट में हैं। कई सर्विस खूब करते हैं लेकिन वैल्यू नहीं है, क्योंकि उनकी अपनी निजी धारणाएं कम है।
हम्म।
समझदार हैं, ज्ञानी हैं, सेंसिबल हैं, लेकिन सक्सेस नहीं हो पा रहे हैं। तो कोई किस लिस्ट में है, कोई किस लिस्ट में है।
हम्म। हम्म।
अब परमात्मा चाहते हैं मेरे बच्चे चारों लिस्ट में आ जाएं।
बिल्कुल। और परमात्मा कहते हैं कि वैल्यूएबल का मुख्य गुण ये होता है कि जो उसको स्वयं भी अपने समय की, संकल्प की और सर्विस की वैल्यू होती है, इसलिए उनके संकल्प, शब्द व उस द्वारा जो सर्विस होती है उसकी और भी वैल्यू रखते हैं।
वो ड्रामा अनुसार उनकी वैल्यू हो जाती है। सभी उनको वैल्यूएबल की दृष्टि से देखते हैं।
कई लोग हैं जो बहुत अपने समय की कदर रखते हैं।
हाँ जी।
मैं एक मिसाल बताता हूँ। हमारे जगदीश भाई जी थे जिन्होंने हमारा साहित्य लिखा इतना, वो समय की बहुत वैल्यूबल थी, बहुत उनको वैल्यू थी। मान लो उनका क्लास अगर मीटिंग में आते थे, मीटिंग का टाइम अगर 10 बजे है तो 10 बजे वो मीटिंग शुरू कर देंगे आके। सभा में कितने लोग आए वो नहीं देखेंगे। उनको अपने टाइम की बहुत वैल्यू थी और टाइम की वैल्यू होने के कारण वो वैल्यूबल बनते गए।
हम्म।
संकल्प की वैल्यू, बोल की वैल्यू, हर चीज़ की उन्होंने वैल्यू रखी। ऐसे नहीं है एक घंटा अगर टाइम है मीटिंग का या क्लास का तो डेढ़ घंटा तक खींचते जाएं, कईयों की आदत होती है।
जी।
समय पूरा हो गया, मान लो हमको क्लास कराने का समय, प्रवचन का समय 10 से 11 का मिला है।
हाँ जी।
अब हम 11 बज गए, लोग तो वो टाइम कॉन्शियस हैं, देख रहे हैं और हम उसको खींच रहे हैं सवा ग्यारह, बारह बजे तक, साढ़े ग्यारह तक।
बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म।
तो जो सुनने वाला वो तो थक गया, बोर हो गया, तो उसको पता है इसको समय की वैल्यू नहीं है।
बिल्कुल। हम्म।
तो जो वैल्यूबल आत्माएं हैं उनका अपने संकल्प पर, अपने समय पर, अपनी सेवा पर वो ध्यान रहता है कि जितना समय निश्चित किया गया उतना समय में हम पूरा करें। हम लोग ये ध्यान रखते हैं, मान लो अगर इतना टाइम है तो उसी टाइम पर फुल स्टॉप लगना चाहिए, उसको खींचना नहीं चाहिए।
जी। हम्म।
खींचने से उसकी वैल्यू नहीं रहती।
बिल्कुल।
तो इसका ध्यान रखेंगे तो वैल्यूबल बन जाएंगे।
बिल्कुल भाई साहब, और आगे चलकर परमात्मा ने हम सभी को एक बहुत सुंदर स्वमान दिया है कि वातावरण को बदलने के लिए अपने को सदैव ये समझना चाहिए कि मैं मास्टर सूर्य हूँ। सूर्य का कर्तव्य क्या होता है कि एक तो रोशनी देना और दूसरा किचड़े को ख़त्म करना। तो सदैव ये समझना चाहिए कि मेरी चलन रूपी किरणों से ये दोनों कर्तव्य होते हैं। तो सब आज हमने बहुत सारी बातें जानी और अपने अंदर क्या परिवर्तन लेना है और दूसरों को कैसे परिवर्तन करना है, ये सब बातें भी हमने बहुत ही गहराई से समझी। भाई साहब आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दर्शकों, आज के एपिसोड में हमने समझा कि ईश्वरीय जिम्मेवारी कैसे हमें हल्का बनाती है। जिम्मेवारी का अर्थ परमात्मा ने बताया कि जैसा कर्म हम करेंगे हमें देखकर दूसरे भी फॉलो करेंगे। यदि ये जिम्मेवारी हमारी बुद्धि में सदा रहती है तो निश्चय ही हम भी हल्के रहेंगे, क्योंकि दूसरों के आशीर्वाद की दुआएं सदा हमारे साथ होंगी। परमात्मा ने हमें बताया कि हमें अपनी सेवा में और अपने स्व उन्नति की सफलता के लिए रोज़ एक प्लान बनाना चाहिए और उस प्लान के अनुसार हमें समय प्रति समय इस देह से अलग होने का अभ्यास करना चाहिए।
परमात्मा ने आज हमें ये भी समझाया कि हमें चार बातें मुख्य तौर पर अपने जीवन में धारण करनी है। एक तो हमें सदा सर्विसेबल बनना है, सेंसिबल बनना है, साथ ही हमें सक्सेसफुल बनना है और वैल्यूएबल भी बनना है। सदा ये स्वमान बुद्धि में रखना है कि मैं मास्टर ज्ञान सूर्य हूँ। यदि हम इन सब बातों को जीवन में धारण करते हैं तो हम अपनी कमियों को भी दूर कर सकते हैं और हमारे द्वारा दूसरों की कमी कमजोरियां भी सदा के लिए समाप्त हो सकती हैं। दर्शकों, इन सब बातों को जीवन में आप सभी धारण कर आगे बढ़ते रहें, ये हमारी आप सभी के प्रति शुभ भावना है। अगले एपिसोड में एक और Avyakt Murli के साथ हम आपके समक्ष फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए Omshanti.
मुख्य सार, जिम्मेवारी उठाने से फायदे, सर्व के उद्धार मूर्त बनने से सर्व के आशीर्वाद मिलते हैं। ऐसे अनुभव करेंगे जैसे कोई करा रहा है। जिम्मेवारी अवस्था को बनाने में बहुत मदद करती है। उद्धार मूर्त बनने की जिम्मेवारी थकावट मिटाने वाली है। व्यक्तिगत उन्नति के लिए विशेष प्रोग्राम, स्थूल कार्य आदि में बिज़ी रहते हुए थोड़े समय के लिए याद में रहने का नियम बांधा हुआ हो। मास्टर सूर्य बन, नालेज की लाइट, किरणों की माइट से हर आत्मा के संस्कार रूपी कीटाणु को नाश करना है।